दोस्तों, अगर आप भी BharatPe में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं या फिर BharatPe के आप मर्चेंट हैं और पैसा क्यूआर कोड के जरिए रिसीव करते हैं तो हो जाइए सावधान, क्योंकि BharatPe में बहुत सारे यूजर्स के अकाउंट को ब्लॉक किया जा रहा है, पैसा स्टक हो रहा है अकाउंट में, मतलब BharatPe के ही अकाउंट में पैसा जमा है, ना आप विड्रॉल कर पाएंगे ना ही आप कुछ कर पाइएगा। और BharatPe को कंप्लेन पर कंप्लेन, टिकट पर टिकट करते रहिए, आपका रिजोल्यूशन कब आएगा ये गारंटी नहीं है। हो सकता है रिजोल्यूशन जल्दी आ जाए, हो सकता है दो महीने तीन महीने लग जाए, लेकिन मेरी जहाँ तक जानकारी है तो दो महीने से ऊपर भी हो चुके हैं। बहुत सारे यूजर्स के अकाउंट ब्लॉक हुए, लाख रुपए से ऊपर तक के अकाउंट ब्लॉक है, लेकिन अब तक अनब्लॉक नहीं हुआ है। अब ब्लॉक क्यों होता है ये आपको आगे बताएंगे और अनब्लॉक कैसे हो सकता है ये भी आपको बताएंगे जो BharatPe ने हमें बताया है। तो चलिए बिना डिले किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे BharatPe के 12% क्लब एप्लीकेशन की। तो BharatPe की जो 12% क्लब एप्लीकेशन है वहां पर कोई भी आदमी अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकता है, वहां पर रिस्क कम है, मतलब ब्लॉक होने के चांसेस कम है, क्योंकि वो सभी यूजर्स के लिए है। वहां पर इन्वेस्टमेंट भी किया जाता है और वहां से लोन भी ले सकते हैं। लेकिन वहीं पे BharatPe फॉर मर्चेंट एप्लीकेशन की बात कर लूं तो यहाँ पर सिर्फ मर्चेंट को रजिस्ट्रेशन करना है जो जेन्युइन है, और वहीं पैसा रिसीव करेंगे और वहीं इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन होता क्या है कि बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो BharatPe फॉर मर्चेंट एप्लीकेशन में ऐसे ही अपना अकाउंट ओपन कर लेते हैं किसी शॉप के नाम से, और वो वहां पर क्यूआर कोड पर पैसे यूपीआई के जरिए भेजते रहते हैं या फिर वो उसमें इन्वेस्ट कर लेते हैं। लेकिन इस चीज़ को BharatPe अब बर्दाश्त नहीं कर रहा है। आपके अकाउंट पर जैसे ही उसे पता चलता है कि हो रही है सस्पिशियस एक्टिविटी, तो फिर वो आपके अकाउंट को ब्लॉक कर देता है। सस्पिशियस एक्टिविटी का मतलब यही हुआ कि उन्हें लगता है कि आप मर्चेंट नहीं है, फिर भी आप जो है BharatPe के मर्चेंट एप्लीकेशन को इस्तेमाल करते हैं किसी गलत तरीके से और यहाँ पर इन्वेस्ट वगैरह करते हैं, तो इसीलिए आपके अकाउंट को ब्लॉक किया जाता है। अब देखिए, जितना जल्दी आपका अकाउंट ब्लॉक होता है ना, उससे कई गुना ज़्यादा समय लगता है अनब्लॉक होने में। अनब्लॉक होने में बहुत वक्त लग जाता है, कभी-कभी महीने, दो महीने, ढाई महीने तक आपका अकाउंट अनब्लॉक नहीं होगा। तो आप किसी भी तरीके का रिस्क मत लीजिए। आपको इन्वेस्ट करना है अगर, तो आप जेन्युइन तरीके से 12% क्लब एप्लीकेशन में इन्वेस्ट कर लीजिए, नहीं तो आप BharatPe के अगर जेन्युइन मर्चेंट हैं तो फिर आप यहाँ पर इन्वेस्ट करिए, नहीं तो आपका अकाउंट भी ब्लॉक हो सकता है। जो स्क्रीनशॉट्स आप देख रहे हैं वो दर्द छलका है ट्विटर के ऊपर, जो BharatPe के यूजर है उनका, और किसी का दस हज़ार, किसी का बीस हज़ार, किसी का लाखों रुपया जो है ब्लॉक कर दिया गया है BharatPe के द्वारा। और BharatPe इतनी आसानी से अनब्लॉक नहीं कर पा रहा है, इनकी सर्विस उतना फास्ट नहीं है जो कि हर यूजर्स के जो अकाउंट ब्लॉक किए गए हैं उनको अनब्लॉक किया जाए उतनी तेज़ी से। अब बात करते हैं कि अनब्लॉक होगा कैसे। तो अनब्लॉक करने के लिए BharatPe को आप कॉल करिए और वो आपसे मांगेंगे ईमेल आईडी पर आपका जीएसटी नंबर यानी जीएसटी सर्टिफिकेट, आपके शॉप जो कि आप मर्चेंट है तो आपका दुकान होगा तो उस दुकान का फोटो भेजना होता है, फिर आपके बैंक अकाउंट की तीस दिन की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री भेजनी होती है जो बैंक अकाउंट आपने BharatPe में लिंक किया है, फिर लास्ट फाइव ट्रांजैक्शंस उनको देना होता है, अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जैसे पैन, आधार, ये सब देना होता है।
तब जाके कहीं आपका अकाउंट अनब्लॉक होता है और वो भी टाइम लगता है। सब कुछ देने के बाद ऐसा नहीं है कि 24-48 घंटे में ही हो जाए, टाइम लग जाता है। तो इसीलिए आप जेन्युइन तरीके से BharatPe में अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप मर्चेंट नहीं हैं और BharatPe में अपना अकाउंट बनाकर आप इन्वेस्ट करते हैं तो फिर वो रिस्की हो सकता है। मेरा काम था आप लोगों को बताना, अगर इन्वेस्ट करना ही है तो 12% क्लब एप्लीकेशन में चले जाइए। हालांकि रिस्क दोनों ही जगह सेम है, चूँकि दोनों ही एप्लीकेशन BharatPe की ही है और दोनों के जो एनबीएफसी पार्टनर है वो वही है, तो रिटर्न आपको जहाँ यहाँ पर जितना मिलेगा वहाँ पर भी उतना ही रिस्क जितना BharatPe फॉर मर्चेंट में है उतना 12% क्लब एप्लीकेशन में भी है। तो उम्मीद है कि आप लोगों के डाउट जो है BharatPe फॉर मर्चेंट और 12% क्लब एप्लीकेशन को लेकर क्लियर हो चुके होंगे और आप लोग सतर्क भी हो गए होंगे। तो हमारा काम था आप लोगों का बताना। अब ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस तरी इस खबर को, इस न्यूज़ को किस तरीके से हैंडल करते हो। उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.